सो हेलो दोस्तों, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ? ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ 'ਚ। सो गाइस, जैसा कि इस वीडियो के थंबनेल पे आप देख के आए हो, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि LPUNEST के एग्जाम सेंटर्स कहाँ पे है, एग्जाम घर पे होगा या ऑफिस में जाके होगा, एलपीयू में जाके होगा, कहाँ पे होगा, सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है, वीडियो के एंड तक। उससे अगर पहले आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन एलपीयू से रिलेटेड आप बिल्कुल भी मिस ना करें, चाहे वो प्लेसमेंट से रिलेटेड हो, चाहे वो हॉस्टल से रिलेटेड हो, चाहे वो पॉडकास्ट से रिलेटेड हो, एलपीयू के रिलेटेड, या कोई भी आपको डिस्काउंट दिलाने से रिलेटेड हो, जो भी आपकी यहाँ पे फीस लगने वाली है। फिलहाल जो डिस्काउंट चल रहे हैं वो बता देता हूँ आपको। सबसे पहले फिलहाल तो अर्ली डिसीजन बेनिफिट का डिस्काउंट चल रहा है हॉस्टल फैसिलिटी के ऊपर, मतलब कि ईडीबी के ऊपर, मतलब कि अगर आप 30 अप्रैल से पहले पहले यहाँ पे एडमिशन लेके अपना हॉस्टल वगैरह बुक कर लेते हैं तो आपको टेन थाउजेंड रुपीज का जो डिस्काउंट है वो हो जाएगा हॉस्टल फीस के ऊपर। जैसे कि अगर आप यहाँ पे हॉस्टल की फीस वैसे नाइन्टी थाउजेंड है तो आपको टेन थाउजेंड लेस में एट्टी थाउजेंड रुपीज में मिल जाएगा हॉस्टल। और अगर हम बात करें और फैसिलिटी की, वो आपको मिल जाएगी फ्लैट फिफ्टी परसेंट का LPUNEST के ऊपर डिस्काउंट मिल रहा है। जैसे कि ऑफिशियल जो LPUNEST की फीस है वो कितनी है, थाउजेंड है बॉयज के लिए, गर्ल्स के लिए फाइव हंड्रेड। लेकिन अगर आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से रजिस्टर करते हैं तो आपको फ्लैट फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है LPUNEST के एग्जाम के ऊपर। LPUNEST का एग्जाम देना कंपलसरी है एलपीयू में एडमिशन लेने के लिए, ठीक है। वो एलपीयू का अपना खुद का एडमिशन और Scholarship एग्जाम है जो आपको देना कंपलसरी रहेगा। उसके बाद बहुत बच्चों का डाउट आता है कि जो LPUNEST की लास्ट डेट कब है, कब रजिस्टर करना है, कब एग्जाम होगा। तो सबसे पहले आपको ये बात बता दूं कि जो LPUNEST का एग्जाम है यार वो अगस्त सितंबर तक अभी चलने वाला है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन LPUNEST का जो एग्जाम है वो फेज वन फेज टू में कंडक्ट होता है। फेज वन में अगर आप रजिस्टर करते हैं तो आपको बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। एक तो ईडीबी के थ्रू आपको हॉस्टल में वैसे पैसे हैं जो लेस हो जाएंगे। उसके बाद जो मेन बेनिफिट है वो है कि अगर आप पहले एग्जाम देते हैं तो आपको जो Scholarship है वो मैक्सिमम Scholarship ज्यादा मिलती है, बाद में एग्जाम देते हैं तो Scholarship है वो कम मिलती है। जैसे एग्जाम्पल देता हूँ कि जैसे अगर आप बीटेक कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग करने जा रहे हो और अभी आप LPUNEST का एग्जाम देते हैं तो उसमें आपको टाइम भी सेम मिलेगा, डिफिकल्टी लेवल भी सेम रहेगी, एग्जाम की फीस भी सेम रहेगी। अभी जो आपको Scholarship मिलेगी वो मिलेगी अप टू फोर्टी परसेंट की, लेकिन अगर आप फेज टू में रजिस्टर करते हैं तो आपको जो मैक्सिमम Scholarship रह जाएगी वो रह जाएगी थर्टी परसेंट की। तो सिलेबस सेम होगा, फीस सेम होगी, टाइमिंग सेम होगा, लेकिन बाद में रजिस्टर करने से आपको Scholarship कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे सीट फिलिंग होती जाएगी वैसे वैसे Scholarship की जो अमाउंट है वो कम होती जाएगी। तो अगर आप यहाँ पे पढ़ना चाहते हैं ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम Scholarship में, जल्दी से जल्दी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से LPUNEST के लिए रजिस्टर कर सकते हैं, जिससे कि आपको फ्लैट फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। उसके बाद अगली बात जो आती है, बच्चों का डाउट रहता है कि LPUNEST का एग्जाम है जो वो घर पे होगा कि कहाँ पे होगा। तो LPUNEST का एग्जाम यार आपका घर पे नहीं होने वाला। LPUNEST का एग्जाम आपको LPUNEST के सेंटर में जाके देना पड़ेगा। LPUNEST के सेंटर्स कहाँ पे है? ट्वेंटी एट स्टेट्स में, एट यूनियन टेरिटरीज में, दो सौ से ज्यादा सिटीज में। तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, आपको अपनी बस स्टेट और सिटी सिलेक्ट करनी है, उसके नियरेस्ट जो सबसे विद इन आपके विद इन मतलब कह सकते हैं कि टेन टू ट्वेंटी किलोमीटर्स के बीच बीच में ही आपको जो है LPUNEST का सेंटर मिल जाएगा, जहां पे जाके आपको एग्जाम देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने ज्यादा सेंटर है, मतलब ट्वेंटी एट स्टेट्स में, हर स्टेट में यहाँ पे एट यूनियन टेरिटरीज में दो सौ से ज्यादा सिटीज में LPUNEST के सेंटर है जहां पे आप एग्जाम दे सकते हैं। अब यहाँ पे जैसे हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, एग्जाम्पल ले लेंगे हम बीबीए की, चलो एमबीए की एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो एमबीए में देख लेंगे कि टेस्ट सेंटर्स वगैरह कहाँ पे रहने वाले हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे अगर आप जाएंगे ना ऐसे टेस्ट सिटीज़ में, टेस्ट सिटीज़ के ऊपर क्लिक करते सारा मैंने आपको प्रोसेस भी बता रहा हूँ। तो अगर आप अंडमान निकोबार में तो भी आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आप पोर्ट ब्लेयर में जाके एग्जाम दे सकते हैं। अगर आप आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो ये सारी सिटीज़ है जहाँ पे जाके आप एग्जाम दे सकते हैं, जैसे कि विशाखापट्टनम, तिरुपति, ठीक है, विजयवाड़ा, गोनाला, तो जितने भी यहाँ पे है ना, यहाँ पे इन वाले आंध्र प्रदेश में इन वाले जगह पे जाके आप एग्जाम दे सकते हैं। जो भी नियरेस्ट आपके रहेगा वहाँ पे आपका सेंटर आएगा, वहाँ पे आप जाके इजीली एग्जाम दे पाएंगे। अगर आप अरुणाचल प्रदेश से हैं तो आप ईटानगर से जा सकते हैं, असम से हैं तो आप ये गुवाहाटी, सिलगढ़ी, जोरगढ़, इन वाली चार जगह पे जाके एग्जाम दे सकते हैं। अगर आप बिहार से हैं तो आप पटना, मुजफ्फरनगर, गया, ठीक है, सीवन, छपरा, इन सब जगह पे जाके एग्जाम दे सकते हैं। तो यहाँ यहाँ पे मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, आप पूरा देख सकते हैं स्क्रीनशॉट लेके कि कहाँ कहाँ पे एग्जाम सेंटर है। अगर आप चंडीगढ़ से बिलोंग करते हो तो चंडीगढ़ में एग्जाम सेंटर है। छत्तीसगढ़ से तो बिलाही में है, कोरबा में है, बिलासपुर में है, रायपुर में है, ठीक है, राजनांदगांव में। उसके बाद अगर आप गोवा से बिलोंग करते हैं तो उसके बाद गोवा में है, पणजी में, मार्गो में, यहाँ पे आपके हैं एग्जाम सेंटर्स। उसके बाद गुजरात में अगर बात करें तो गुजरात में अहमदाबाद, सूरत, ठीक है, वडोदरा, चंगा, राजकोट, तो ये वाले सेंटर है जो आपके गुजरात में है। उसके बाद अगर हम हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में तो काफ़ी सारे सेंटर्स हैं, अंबाला, रोहतक, कुरुक्षेत्र, गुरु गुड़गांव, सिरसा, सोनीपत, हिसार, फरीदाबाद, यमुनानगर, करनाल, पानीपत, भिवानी। उसके बाद हिमाचल प्रदेश की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में भी काफ़ी सारे सेंटर हैं, जैसे कि धर्मशाला, बिलासपुर, हमीरपुर, चंबा, मंडी, पालमपुर, शिमला, सोलन, तो ये सारे सेंटर हैं। जम्मू कश्मीर में भी है, जम्मू में भी है, श्रीनगर में भी है, झारखंड में भी है, धनबाद, जमशेदपुर, रांची, बकोरा, हजारबाग, तो यहाँ पे है। कर्नाटका में भी है, बेंगलोर, ठीक है, जैसे कि मैसूर, नालागढ़, यहाँ पे आप कर्नाटका में बैठे बैठे भी LPUNEST का जो एग्जाम है आप दे सकते हैं। रजिस्टर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से करना है ताकि आपको फ्लैट फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिले। केरला में भी काफी सारे यहाँ पे देख सकते हैं कि केरला में भी काफी बड़ी बड़ी जगहों पे सारे एग्जाम सेंटर हैं। मध्य प्रदेश के भी देख सकते हैं, इंदौर, भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर, ठीक है, रेवा, ये वाले। उसके बाद अगर महाराष्ट्र की बात करें तो नासिक, कोल्हापुर, नवी मुंबई, मुंबई, पूना, नागपुर, थाने, जलगांव, ठीक है, यहाँ सारी जगह पे LPUNEST के सेंटर्स। उसके बाद मणिपुर में भी है, इम्फाल में, मेघालय में, शिलोंग में, मिजोरम में, इजवाल में, नागालैंड में, दिमापुर, कोहिमा में है, न्यू न्यू दिल्ली में, दिल्ली में भी है, ठीक है, उड़ीसा के बाद बेरहमपुर, ठीक है, ये कटक, यहाँ पे जा सकते हैं आप। उड़ीसा में अगर जा रहे हैं तो ये वाली सब, सभी सभी जगह पे, भुवनेश्वर सब जगह पे, पौंडीचेरी में, पौंडीचेरी में भी है। पंजाब की बात करें तो बठिंडा, पठानकोट, पटियाला, अमृतसर, संगरूर, अबोहर, मोहाली, लुधियाना, यहाँ सब जगह पे। राजस्थान की बात करें तो उदयपुर, जयपुर, जोधपुर, कोटा, अलवर, बीकानेर, श्री गंगानगर, अजमेर, सब जगह पे। सिक्किम की बात करें तो गैंगटॉक में, तमिलनाडु में चेन्नई, कोयम्बटूर, इडो, तो यहाँ पे इन जाके आप सारी जगह देख सकते हैं कि हर स्टेट में, हर जगह पे, हर सिटी के आसपास यहाँ पे आपके जो एग्जाम सेंटर्स है वो रहने वाले हैं। तो आपके जो एग्जाम्स वगैरह, जैसे ही आप रजिस्टर, अगला डाउट ये आता है कि अगर रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट तो यार ट्वेंटी नाइन मई है तो एग्जाम कब होगा? तो जैसे ही आप रजिस्टर करते हैं यार इमीडिएटली आपके जो LPUNEST के पोर्टल है वहाँ पे आपको एग्जाम स्लॉट बुक करने के लिए टाइमिंग आ जाएगी कि कब आपको बुक करना है। जैसे कि मैं आपको इंपॉर्टेंट डेट्स में जाके दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपको पता लग जाएगा कि जो स्लॉट बुक यहाँ पे चल रही है ना, एप्लीकेशन की फॉर्म की फीस है वो बीस अप्रैल तक लास्ट डेट यहाँ पे चल रही है, ठीक है। स्लॉट बुकिंग की जो ऑनलाइन एग्जाम आपका वो कब से स्टार्ट होगी, ग्यारह अप्रैल के बाद आप कभी भी सिलेक्ट, मतलब ग्यारह अप्रैल ऑलरेडी जा चुकी है। तो आप क्या करेंगे कि कभी भी आप अपनी एग्जाम की जो डेट है वो सिलेक्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। जैसे मैंने आज रजिस्टर किया तो मैं कल, परसों, तरसों, मतलब एक हफ्ते बाद जब भी मैं चाहूँ एग्जाम की स्लॉट बुक कर सकता हूँ। और मतलब कि जहाँ पे जिस भी सिटी में देना है वो मैं प्रेफरेंस सिलेक्ट कर दूंगा कि मेरी प्रेफरेंस क्या रहेगी सिटी की, वो सिटी सिलेक्ट कर दूंगा। तो आपके सबसे नियरेस्ट जो है LPUNEST का जो सेंटर होगा वहाँ पे आपको दिखा देगा कि कौन सी स्लॉट कहाँ पे एग्जाम देने के लिए खाली है। उसके अकॉर्डिंग आप सब कुछ खुद बुक करेंगे, बुक करते ही आपको एग्जाम देने जाना और आपका एग्जाम हो जाएगा तीन से चार दिन में, ठीक है। आपका अड़तालीस से बहत्तर घंटे के बीच बीच में आपका रिजल्ट आ जाएगा, जिसमें आपको पता लग जाएगा कि आपकी Scholarship कितनी क्या है। तो सब कुछ आपको वहां पे पता लग जाएगा। तो I hope आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई हो। फिर भी कोई डाउट्स वगैरह नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हो। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाना। मिलते हैं ऐसे अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।